हम आज बनाने जा रहे हैं रावा और राइस आटा की जलेबी। तो सबसे पहले स्वागत करती हूँ आप सभी दर्शकों की, स्वागत है यूट्यूब चैनल में, हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पहले हम क्या करेंगे, एक बैटर बना लेंगे। तो हमने कप में नाप के ले लिया है और आप कोई कटोरी या तो चाय वाली कप भी ले सकते हैं। अगर डेढ़ कटोरी मैंने दोनों मिला के ले रही हूँ, डेढ़ कटोरी रावा और राइस आटा को मिला के डेढ़ कटोरी ले रही हूँ, आप देख सकते हैं। और आप क्या कीजिएगा, इन्हें अच्छी तरह छान ले एक बार, फिर आप कटोरी से नाप लीजिएगा। तो डेढ़ कटोरी में चीनी भी डेढ़ कटोरी लिया है और तीन चार हरी इलायची लिया, क्रश करके डाल देंगे। तो पहले हम बैटर बना लेते हैं और इन्हें अच्छी तरह साइड में रख देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरह रख दीजिएगा। पूरी वीडियो देखते जाइएगा तो आपको पूरी बात समझ आ जाएगी और आप भी बहुत बढ़िया तरीके से जलेबी घर में बना के खा सकते हैं। तो जलेबी जैसे खमीर बनाते हैं, दो तीन दिन पहले भिगो के रखते हैं, तो हम इंस्टेंट बना रहे हैं। तो हम इन्हें अभी एक चम्मच करीब दही भी डालेंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया एक चम्मच करीब दही। दही इंस्टेंट जलेबी बनाइए तो दही ज़रूर डालिएगा ताकि खट्टापन थोड़ा सा आ जाए इसमें। तो थोड़ा सा मैं पानी डाल करके इसको अच्छी तरह फेंट लेती हूँ ताकि गुठलियाँ यानी लम्स वगैरह ना रहे। इस तरह अपने फेंट के डालना है, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, अभी इनको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। और राइस आटा राइस आटा और राइस आटा और आपका जो रावा है ना, बहुत पानी सूख करता है, इसलिए पहले नाप के पानी डाल करके इन्हें ढक करके रख दीजिएगा। तो मैं फिर से भी कह रही हूँ, पूरी तरह वीडियो देखते जाइएगा। इसमें थोड़ा सा कलर डालेंगे हम, आप चाहे तो कलर यूज़ भी ना करिए, मगर आपको अगर पसंद नहीं है तो तो हम इन्हें ढक करके अभी साइड में रख देंगे दस से पंद्रह मिनट।
ठीक है, फिर हम क्या करते हैं, शुगर को चाशनी बनाएंगे। चाशनी के लिए हमने तीन चार इलायची ले लिया, हरी इलायची क्रश करके डाल देंगे। और कप में जैसे मैंने बोली थी अभी ना, तो वही वाला कटोरी में मैंने डालनी है पानी, एक कटोरी सवा कटोरी, ठीक है। तो हम अभी इनको रखते हैं गैस में। पूरी वीडियो देखते जाइएगा दोस्तों, अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर नए मेरे चैनल में नए आए तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और हर रोज़ नई रेसिपी देखने के लिए, खाने के लिए, बनाने के लिए आपको ऑल बटन ज़रूर क्लिक करना है, वो भी बिल्कुल फ्री में। Thank you. चलिए हम रखते हैं अभी चाशनी। यहाँ पर चाशनी बनाने के लिए रख दिया। जब तक हमारा शुगर मेल्ट होती है तब तक हम और बाकी की तैयारी कर लेते हैं। का एक दो ड्रॉप्स डाल रहे हैं ताकि एक पिंच मैंने डाला फूड कलर, केसरिया कलर। ये भी ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो। आपका लाइक करते हैं तो डालिए, नहीं लाइक करते हैं तो स्किप कर सकते हैं। तो और थोड़ी देर हम पकाएंगे, पाँच मिनट करीब। मैंने यहाँ पर रख दिया था सूजी और राइस आटा को फेंट करके एक चम्मच दही डाल के बैटर हमारा दस से पंद्रह मिनट रेस्ट कर लिया है। आप हम क्या करेंगे, इनमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे, एकदम एक पिंच, ज़्यादा नहीं। और हम ज़रा सा एक चुटकी भर नमक ऐड करेंगे, ये देख सकते हैं आप इतना। और एक चुटकी भर हम डालेंगे खाने वाला सोडा यानी मीठा सोडा, ये भी देख रहे हैं आप, इतना ही डालना है, एक चुटकी भर, ठीक है। फिर चलते हैं हम बैटर को फेंट लेते हैं, पाँच से सात मिनट अच्छी तरह फेंट लेंगे। और पानी ना डालेगा तो अच्छा है, क्योंकि रावा है ना, तो हम मैदा नहीं डाल रहे हैं इसमें, आप देख लिए पहले से। वो इनको अच्छी तरह फेंट लेते हैं। पहले दोस्तों हम बनाते हैं जलेबी। जलेबी के लिए आप कोई भी पॉलीथीन इस्तेमाल कर सकते हैं, ये वाला भी ले सकते हैं, नहीं तो ये भी आसानी तरीके से केक सजाने के काम आता है, ये भी आप ले सकते हैं, ठीक है। मैं तो फ़िलहाल जो वनस्पति घी वाले जो पन्नी है वही वाली मैं ले रही हूँ। तो आप इस तरह रख के इनमें बटर डाल के आप आसानी तरीक़े से बना सकते हैं। ले लिया वनस्पति घी वाले पैकेट्स और इन्हें अच्छी तरह धो के सुखा लिया, पोंछ लिया और इसमें हम बटर डाल के आराम से आप भी बना सकते हैं। आप भी कोई भी पन्नी लेके बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत झंझट की काम लगती है सबको, लेकिन कोई ज़्यादा की काम नहीं है। सब लोग घर में आसानी तरीक़े से बना सकते हैं। तो इस तरह हम ले और ये जो कोना है ना, इसको कैंची में काट दे और पॉलीथीन को अच्छी तरह रबर बैंड से इस तरह आप बांध ले ताकि आपको पकड़ने में आसानी रहे। फिर हम कोने को अच्छी तरह काट लेंगे कैंची में। फिर चलते हैं कढ़ाई की ओर। अब इस तरह एक फैला हुआ बर्तन लीजिएगा। जलेबी की जो बर्तन होती है ना, वो अलग तरीके से होती है, इसे फैला हुआ होना चाहिए। और इसको हमने एक बार में चार छः पीसेस बना लिए जलेबी और हम अभी चाशनी में डाल देंगे इस तरह। चाशनी भी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए और ज़्यादा देर तक नहीं रखने। एक बार में चार छः पीसेस बना लिए जलेबी और हाँ अभी चाशनी में डाल देंगे इस तरह। चाशनी भी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए और ज़्यादा देर तक नहीं रखनी है। दो से तीन मिनट रखे, जब बिल्कुल रसीला हो जाए ना, तब हम निकाल लेंगे दो तीन मिनट के बाद। तब तक हम और एक सेकेंड बैच डीप फ्राई कर लेते हैं। अब फ्राई करने के टाइम में फ्लेम को हाई रखें और इस तरह फिर आप थोड़ा सा फिर एक साइड जिस तरह इस तरह एकदम सेक जाए, फिर हम पलट देंगे इस तरह। टेढ़ा मेढ़ा बन जाते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। छोटा बर्तन छोटा है ना इसलिए। तो हम इस तरह बना के बीच में इसे कट करके दूसरी साइड भी अच्छी तरह सेक लेंगे और एकदम करारा बन गई है। आप देख सकते हैं काटने में पता चल रहा है ना।
तो आइए दोस्तों, हमने देखिए डेढ़ कप इंग्रेडिएंट से बना लिया इतने ढेर सारे जलेबी, वो भी घर पर। तो आप भी बनाइए मैदा से, रावा से और बेसन से, आप कोई भी चीज़ से बना सकते हैं और खा सकते हैं अच्छी तरह। मन भर जाएगा एकदम। ये इसका आवाज़ भी सुनिए, देख रहे हैं एकदम फ्लफी सा है और बढ़िया है, रसीला है। तो ट्रिक एंड टिप्स आप ध्यान से फॉलो करिएगा तो आप भी घर में बराबर बना सकते हैं। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छा रहिए और हमें सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you so much, bye bye.